हेलो दोस्तों, वेलकम बैक। आज मैं आपके लिए वैसे मास्टर ट्रिक लेकर के आया हूं जिससे आप किसी भी translation को आसानी से बना सकते हैं, या कहीं पे English लिखी गई हो तो उसको आप आसानी से पढ़कर हिंदी समझ सकते हैं। तो गाइस वीडियो को पूरा देखिएगा और अच्छा लगेगा तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए मैं आपको मास्टर ट्रिक बता ही दे रहा हूँ आज। ठीक है, किसी भी यहाँ पे जो भी मैंने हिंदी सेंटेंस लिखा हुआ है, ठीक है, ये जो शुरू में लिखा है ये सब सब्जेक्ट होता है। क्या होता है गाइस? सब्जेक्ट होता है, इसको हम लोग बोलते हैं सब्जेक्ट। ठीक है, तो देखिए किसी भी translation को बनाने के लिए सबसे पहले हम सब्जेक्ट को शुरू में लिखते हैं, राइट। उसके बाद एक एक मीनिंग को जो है हम दाहिने साइड से रख देंगे तो translation हमारा बन जाता है। ठीक है, यही है हमारा मास्टर ट्रिक। अब इस ट्रिक की सहायता से हम टोटल translation को क्या कर देंगे गाइज, तो सॉल्व कर देंगे। लेकिन आइए इसके पहले हम थोड़ा सा कुछ सीख लेते हैं। हमने यहाँ पे लिखा है कि यदि किस, देखिएगा हमने लिखा है कि वाला वाली वाले, यदि वाला वाली वाले दिया हो या फिर का के की या को दिया हो तो इस सब की जो अंग्रेजी होती है वो क्या होती है भाई, टू होती है। मतलब अगर वाला वाली की हम बात करेंगे तो आप समझिएगा कि यहाँ पे हम लोग को टू का प्रयोग करना है। जैसे मैं जाने वाला हूं, अब देखिए यहाँ पे मैं के लिए सबसे पहले हम अंग्रेजी लिखेंगे आई, अब उल्टा करके बनाएंगे। अब हूं के लिए आई के साथ होता है एम, क्या होता है गाइस, एम। अब वाला वाली के लिए हम लोग किसका प्रयोग करेंगे गाइस, तो टू का। हमने लिख दिया यहाँ पे टू, और इसका हो गया, फिर इसका, फिर इसका, और उसके बाद हम लिखेंगे जाना का गो। नहीं समझे, एक बार और समझिए। जैसे लिखा है कि सीता यहाँ आने वाली है, तो सबसे पहले हम सीता का यहाँ पे मीनिंग लिखेंगे। क्या लिखेंगे, सीता, हो गया। और उसके बाद दाहिने से एक एक मीनिंग रखिए। अब यहाँ पे है के लिए सीता के साथ इज, उसके बाद वाला वाली का मीनिंग क्या हो जाएगा गाइज, यहाँ से टू हो गया। उसके बाद आना का मीनिंग क्या हो जाएगा, कम, और यहाँ का मीनिंग क्या हो जाएगा, हेयर। तो मैं आपको क्या बताया था कि सबसे पहले आप शुरू में एक वर्ड को लिखेंगे, उसके बाद दाहिने से एक एक मीनिंग को क्या कर देंगे, रख देंगे। तो है ना ये मास्टर ट्रिक। देखिए तो इसी तरह बना है ना। सबसे पहले हमने लिखा सीता, उसके बाद दाहिने से लिखा इज टू कम हेयर। उसी तरह यहाँ पे लिखा है कि वे लोग ये वहाँ क्रिकेट खेलने वाले हैं। तो देखिए इसको बनाएंगे दे, उसके बाद इसका लिखेंगे आर, उसके बाद इसका लिखेंगे टू प्ले क्रिकेट देयर। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या लिखेंगे गाइस, दे, हो गया दे। आइए अब है के लिए हम लोग दे के साथ किसका प्रयोग, आर का। वाला वाली का लिखेंगे टू, फिर यहाँ पे खेलना का हो जाएगा गाइस प्ले, क्रिकेट का हो जाएगा क्रिकेट, और वहां लिखा है तो क्या लिखेंगे देयर। ठीक है, तो आई होप कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा।
चलिए, तो यहाँ पे तो आई होप कि समझ में आ गया होगा। जैसे हमने लिखा है अगला कि हम सब अंग्रेजी सीखने वाले हैं, तो दोस्तों आपको इसको ट्रांसलेट करके और कमेंट बॉक्स में लिखना पड़ेगा। यदि आपको समझ में आया है ना तो आप इसको कमेंट बॉक्स में आप ट्रांसलेट करके डालिएगा, ठीक है। और आइए कैसे हम अब English से हिंदी निकालते हैं इस चीज़ों को हम लोग सीखेंगे, ठीक है। अब थोड़ा ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा है I am to go, I am to go. अब देखिए सबसे पहले इसका अंग्रेजी हम लिखेंगे, हिंदी लिखेंगे, इसका होगा मैं, उल्टा पढ़िएगा, जाने वाला हूं। क्या होगा गाइस, मैं जाने वाला हूं। तो देखिए जैसे हमने उसका translation किया है ना, ठीक वैसे उसका हिंदी निकाल करके आएंगे, ठीक है। उसी तरह दूसरा ले लीजिए, हमने लिखा है Sita is to play, Sita is to play. अब देखिए इसका हिंदी क्या होगा, सीता क्या करेंगे, सीता, उसका उल्टा पढ़ो, खेलने वाली है। ठीक इसी तरह से एक और सेंटेंस हम लोग ले रहे हैं, Ram is to speak, Ram is to speak Hindi, Ram is to speak Hindi. इसका हो जाएगा राम, उल्टा पढ़िएगा, हिंदी बोलने वाला है। तो बताइए कितना आसान है English से हिंदी निकाल लेना। जैसे हम हिंदी से English को बनाए हैं उसी तरह English से हिंदी को बना लेंगे। तो चलिए आगे भी हम लोग कुछ देखते हैं। अब हम लोग यहाँ पे ये चीज़ देखेंगे कि पास्ट में कैसे बनाएंगे। देखिए पास्ट में बनाने के लिए भी हमें किसी structure की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। हमें किसी structure की ज़रूरत नहीं है, हम बिना structure के ही इस मास्टर ट्रिक से जो है ना किसी भी translation को हम सॉल्व कर सकते हैं। तो आइए आगे देखते हैं, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे मैंने जो है कुछ पास्ट से सेंटेंस लिया हुआ है। जैसे कि हमने यहाँ पे लिखा है कि मैं दौड़ने वाला था। पास्ट कहने का मतलब हुआ कि वैसा सेंटेंस जो बीते हुए समय के बारे में बताता हूँ, ठीक है। जैसे लिखा है कि मैं दौड़ने वाला था। अब देखिए था को पढ़, यहाँ पे था लिखा है, इसे यह पता चल रहा है कि यह काम बहुत पहले होने वाला था, राइट। तो देखिए ठीक इसी ट्रिक से इसे भी बनाएंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा है मैं, तो मैं के लिए हम लोग अंग्रेजी लिख लेंगे आई। अब उल्टा बनाएंगे तो पहले था का लिखेंगे, फिर वाला वाली का टू लिखेंगे और फिर दौड़ना का मीनिंग लिखेंगे। तो गाइज यहाँ पे जो था लिखा है तो देखिए था, थे, थी के लिए वाज और वर दो मीनिंग होता है। अब यहाँ पे मैंने लिखा है कि आई, तो आई के साथ जो है इसका मीनिंग क्या हो जाएगा, था का वाज हो जाएगा। क्या हो जाएगा गाइज, वाज हो जाएगा, ठीक है। तो इसका तो कहानी खत्म। अब वाला वाली का ठीक वही होगा, टू होगा। क्या हो जाएगा गाइज, टू। और फिर यहाँ पे दौड़ना क्या होगा, रन हो जाएगा। उसी तरह कह रहा है कि वह आने वाला था, देखिए वह के लिए हो जाएगा ही, राइट। अब देखिए ही के साथ था दिया है तो ही के भी साथ क्या लगाते हैं गाइस, हम लोग वाज लगाते हैं। उसके बाद वाला वाली क्या क्या लिख देंगे गाइस, तो टू, और फिर आना का क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है।
अब यहाँ पे लिखा है कि हम सब, तो हम सब का क्या हो जाएगा, वी हो जाएगा। अब देखिए वी जो हमने लिखा है और वी के साथ क्या लगाते हैं, वर लगाते हैं। तो यहाँ पे थे का मीनिंग क्या हो जाएगा, वी के साथ वर हो गया। फिर वाला वाले का लिखेंगे टू, फिर बोलना का लिखेंगे स्पीक, ठीक है जी। और फिर यहाँ पे अंग्रेजी का लिखेंगे English. दोस्तों यदि आपको समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ठीक है, क्योंकि आप जब लाइक करते हो तो हम लोग को उत्साह थोड़ा सा जगता है, हम सोचते हैं कि इस तरीके का वीडियो और जो आपको लेते हैं। चलिए अभी दो मिनट और देख लीजिए, क्योंकि मैं English से अब हिंदी की तरफ आपको लेकर चलूंगा, ठीक है। आइए चलिए यहाँ पे दो तीन सेंटेंस और हम लोग देख ही लेते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है जी, I was to eat food, I was to eat food. देखिए इसका हो जाएगा मैं, अब उल्टा पढ़िएगा, खाना खाने वाला, और इसका हो जाएगा था। कह रहा है कि मैं खाना खाने वाला था। अगर यहाँ पर होता एम तो इसका हिंदी होता मैं खाना खाने वाला हूँ, समझ में आ रहा है ना। उसी तरह मान के चलिए यहाँ पे लिखा है Sita was to dance, Sita was to dance, इसका होगा सीता, उल्टा पढ़ेंगे फिर, नाचने वाली थी, क्या हो जाएगा, सीता नाचने वाली थी। एक और ले लीजिए, हमने बोला they were to play, they were to play football. अब देखिए इसका हिंदी होगा वे लोग फुटबॉल खेलने वाले थे। तो गाइज है ना बहुत ही आसान। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा चैनल को। चलिए अगर समझ में आओ तो प्लीज़ लाइक और कमेंट करके मुझे बताइएगा, और फिर इसी तरीके का जो वीडियो आपके सामने मैं लेके आता रहूँगा। Thank you so much, bye bye, take care.